हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल वीडा वाला में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करते चलें, चैनल को शेयर भी करें वीडियो को, और पसंद आता है तो लाइक करें। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दो महत्वपूर्ण मुद्दों पर। एक तो है पद वृद्धि के लिए और समस्त रिक्त पदों पर जो भर्ती के लिए आंदोलन किया जा रहा है उससे रिलेटेड, और दूसरा है दोस्तों कि जो नवनियुक्त शिक्षक हैं वो जुलाई में ज्वाइनिंग की मांग कर रहे थे और 27 तारीख को ट्विटर पर एक बहुत बड़ा ट्रेंड भी चलाया जाने वाला है, लेकिन गवर्नमेंट की मंशा ऐसी कुछ दिखाई नहीं देती है कि वह जुलाई में ज्वाइनिंग कर देगी। तो क्या जुलाई में ज्वाइनिंग संभावित है या नहीं, और यदि जुलाई में ज्वाइनिंग नहीं होती तो आगे की कोरोना की विपरीत परिस्थितियां किस हद तक इस भर्ती को प्रभावित करेंगी, इस ज्वाइनिंग को प्रभावित करेंगी, इसके संबंध में। तो दोस्तों आइए सबसे पहले हम बात करें कि बेरोजगार संघ के द्वारा पद वृद्धि को लेकर के, पदों में समानता को लेकर के और समस्त रिक्त पदों पर स्थायी नियुक्ति के संबंध में गैरतगंज की एसडीएम को ज्ञापन दिया गया और जिला मंदसौर में सांसद और विधायकों को ज्ञापन दिया गया। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं गैरतगंज की। देखिए दोस्तों, इसमें है कि लगभग 10 वर्षों के बाद भर्ती हो रही है। हमको मालूम है कि शिक्षकों की भर्ती 2011 को हुई थी और उसके बाद में अब हो रही है, जो कि 2021 आ चुका है, तो 11 वर्ष के लगभग होने जा रहे हैं। और शिक्षक भर्ती में रिक्त पद कम दर्शाने का आरोप लगाते हुए शिक्षक पात्रता उत्तीर्ण जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने गैरतगंज मुख्यालय पहुंच करके बुधवार को शिक्षित बेरोजगारों ने एसडीएम प्रियंका मिमरोट को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन पत्र सौंपकर रिक्त पदों में वृद्धि की मांग की है। और दोस्तों हम बता दें कि शिक्षित बेरोजगार मंच के जो प्रदेश संयोजक हैं रणजीत गौर, उनके अनुसार यानी कि उनका कहना है कि शिक्षा विभाग द्वारा माध्यमिक शिक्षक भर्ती में मात्र 5670 पदों पर स्थायी भर्ती की जा रही है, जबकि क्षेत्र सहित पूरे प्रदेश में 91,000 शिक्षकों की कमी है, जैसा कि शिक्षा मंत्री भी अपने बयान में पहले बता चुके हैं। और माध्यमिक शिक्षक भर्ती में स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा विज्ञान के 50, हिंदी के 100, सामाजिक विज्ञान के 60 और उर्दू के मात्र 18 पदों पर ही नियुक्ति की जा रही है। और दोस्तों ये आंकड़े डीपीआई के हैं। पूर्व में भी कई बार मुख्यमंत्री को, शिक्षा मंत्री को, कई क्षेत्र से कई जिलों में विधायकों को, सांसदों को, कलेक्टर्स को, सभी को ज्ञापन पत्र दिए जा चुके हैं, लेकिन अभी तक शिक्षा विभाग की तरफ से इसका कोई भी अपडेट आता हुआ दिखाई नहीं देता है। और किसी भी प्रकार से एक पॉजिटिव जो वेव्स आना चाहिए थी कि भाई हम पद वृद्धि कर रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। अभी हमने देखा कि राजस्थान में रेट में 7,500 पद वृद्धि के लिए जो वहाँ का शिक्षा विभाग है वो पूरी जानकारी अपनी अवेलेबल करवा रहा है और निश्चित रूप से 38,000 से बढ़कर के वहाँ पर पद जो है प्लस हो जाएंगे 7,500। इस प्रकार से दोस्तों अन्य प्रदेश भी पदों की वृद्धि के साथ में और काफ़ी बड़ी संख्या में पद भर रहे हैं और बिल्कुल सही समय पर नियुक्ति की जा रही है।
लेकिन मध्य प्रदेश में मामा जी और उनकी सरकार ऐसा लगता है कि इस नियुक्ति की प्रक्रिया भी चल रही है तो वो भी काफ़ी ढीली ढाली है तो उसके पक्ष में होती हुई बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है। तो आइए दोस्तों, एक और मैं आप लोगों को बता देता हूं कि जिला मंदसौर में भी सांसद एवं विधायकों को ज्ञापन दिया गया, जैसा कि आप ये पिक्स के माध्यम से देख रहे हैं। तो हर जिले में ये आंदोलन चलाया जा रहा है। सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर तो काफ़ी तेज़ी से ये वायरल हो ही रहा है, लेकिन अब जो है ज़मीनी स्तर पर भी काम करना प्रारंभ कर दिया है। तो दोस्तों अब ये तो हुई कि ज्ञापन देने की बात में, और रणजीत गौर उनकी टीम काफ़ी अच्छा काम कर रही है इसके लिए। लेकिन दोस्तों अब जो नवनियुक्त शिक्षक हैं, अब जो पास हो चुके हैं, वह अपनी ज्वाइनिंग का इंतजार कर रहे हैं। उनके मन में काफ़ी निश्चिंतता थी कि जुलाई में निश्चित रूप से ज्वाइनिंग मिल जाएगी, क्योंकि अब तक हम देख पा रहे हैं कि लोक शिक्षण संचालनालय काफ़ी तेज़ी से काम कर रहा है। कई सारे सर्कुलर डेली आ जाते हैं और मीटिंग्स की जा रही हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग्स की जा रही हैं। लेकिन दोस्तों एक और उन्होंने पत्ता खोला है अपना, और वो है फिर से डॉक्यूमेंट अपलोडेशन का। जैसा कि आप ये देख पा रहे हैं कि 29, 30 जून और 1 जुलाई को फिर से डॉक्यूमेंट अपलोडेशन का काम स्टार्ट कर दिया है। जो छूट गए हैं अभ्यर्थी उनके लिए फिर 5 जुलाई को उनका सत्यापन किया जाएगा और उसके कुछ समय बाद में फिर उनको वेरिफिकेशन हो जाने के बाद में फिर उनके साथ वही प्रकरण होगा कि होल्ड पर रखे जाएंगे, रिजेक्ट पर रखे जाएंगे, फिर संभागीय स्तर पर फिर टू बी एक्सेप्टेड, और फिर वहां से फाइल डीपीआई भेजी जाएगी, वहां पर फिर होल्ड और निराकरण किया जाएगा रिजेक्ट प्रकरणों का। और इस प्रकार से दोस्तों पूरी जुलाई ऐसे ही निकालने का विचार गवर्नमेंट का है। तो दोस्तों मध्य प्रदेश सरकार की मंशा बिल्कुल भी नहीं लगती है कि ये ज्वाइनिंग जुलाई में दे दी जाए। और दोस्तों जैसा ही कुछ समय निकलता है और हम आशंका व्यक्त कर पा रहे हैं कि तीसरी लहर कोरोना की फिर से आने वाली है, जैसा कि विभिन्न एक्सपर्ट ने बताया, डॉक्टर गुलेरिया जी ने बताया, जो कि मैंने आप लोगों को पहले के वीडियो में बताया था। और एक और इसी के संबंध में दोस्तों अपडेट है, उससे भी आप लोगों को बिल्कुल क्लियर अंदाजा हो जाएगा कि मध्य प्रदेश में भी जो डेल्टा प्लस वायरस है उसकी जो वैरायटी है वो यहाँ पर आ चुकी है और निश्चित रूप से ये भर्ती को प्रभावित आगे कर सकती है यदि ज्वाइनिंग नहीं मिली तो। तो दोस्तों देख सकते हैं आप
कि एमपी में किस तरह से पैर पसार चुका है डेल्टा प्लस, और अब तक दो मौतों की पुष्टि हो चुकी है। भोपाल में तीन, उज्जैन में दो, रायसेन में दो और अशोकनगर में एक केस डेल्टा प्लस के मिल चुके हैं। इसका मतलब कि मध्य प्रदेश में आठ केस डेल्टा प्लस के आ चुके हैं। और दोस्तों आगे भविष्यवाणी भी की जा रही है कि तीसरी लहर मध्य प्रदेश में छह से आठ सप्ताह में आ सकती है। उज्जैन में एक और महिला की ओर से अशोकनगर के युवक की भोपाल में मौत हो चुकी है और दोनों को वैक्सीन नहीं लगी थी। तो दोस्तों निश्चित रूप से यदि वैक्सीन नहीं लगी है तो तीसरी लहर काफी विध्वंसक हो सकती है, काफी खतरनाक हो सकती है। और आगे आने वाले समय में गवर्नमेंट की चूंकि दोस्तों मंशा बिल्कुल भी नहीं है कि भर्ती प्रक्रिया को सही समय पर पूरी की जा सके और शिक्षकों की जो कमी है, जो सीएम राइज के बड़े-बड़े दावे किए जा रहे हैं, मात्र खोखले के खोखले ही दिखाई देते हैं। तो दोस्तों आगे क्या होगा ये तो समय आने पर पता चलेगा। हालांकि 27 तारीख को जुलाई में ज्वाइनिंग के लिए काफी बड़ा जो है ट्विटर पर अभियान चलाया जा रहा है, जिसमें सभी लोग भाग लें और अधिक से अधिक ट्वीट करें। मिलते हैं अगले वीडियो में इसी उम्मीद के साथ कि जो कुछ होगा अच्छा होगा। धन्यवाद, जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।